हेलो नमशकार आप सभी का फिर से सुवागत है बीट्टेक पर मैं हूँ भी और आज हम बात करने जा रहे है एक ऐसी एप के बारे में जो गूगल ने लौच करी है सारे एंड्रोड डिवाइसिस के लिए और जिसको आप यूज करके easily अपने सारे डाटा को मैनेज कर सकते हो और जो extra files है उन्हें असाने से डिलेट कर सकते हो जो duplicate files है और भी बहुत सारे चीजे जिससे आपका phone hang भी कम होगा और storage भी खाली होगी So let's check it out तो जो Google की app है जो Google ने launch करी है इन सब चीजों के लिए उसका नाम है files go ये files go एक तरह का file explorer है जिसके अंदर काफी सारे extra features मिलते हैं हमें simple file explorer से अब उसमें जो extra features है वो क्या है सबसे पहले तो इसके अंदर सारी files को एक इस तरह से अलग करा गया है कि जो large files है वो एक तरफ, जो photos है एक तरफ, जो videos है वो एक तरफ और videos में भी like जो large files है जो इनका एक threshold है मानलो 10MB से उपर की जो files है उन सब का folder है एक तरफ और जैसे आपकी जो सारी ऐसी files होगी जो बड़े-बड़े documents होगी जैसे कोई software वगारा आपका computer का वो आप mobile में carry करके कहीं transfer कर रहे हो तो वो सारी files होती है वो सारी files भी आपके जो बड़े-बड़े जो आपके फोन में किसी काम के नहीं है वो सारी files एक जिगह पर और हो सकता है जैसे कि आप सभी जानते हो WhatsApp पे हम documents वगारा share करते हैं और कई बार documents वो duplicate हो जाते है duplicate documents का भी एक अलग folder है यह बहुत अच्छी बात है इसकी इसके अंदर duplicate documents का folder है और जिससे हम duplicate documents पे सारे पे अब अगर हमें delete करना है तो duplicate documents पे क्लिक करेंगे सेलेक्ट all करेंगे और delete कर देंगे सिरफ दो steps से सारे duplicate documents सारे duplicate files डिलेट हो जाएंगी आप सिरफ एक क्लिक से तो यह काफी अच्छी एप है जो हमारे phone की storage बहुत असानी से खाली करती है अब जो app cache है उसके अंदर भी हम जाएंगे तो असानी से app cache clear कर सकते है app cache क्या होता है हमारी smartphone की temporary memory होती है जो की app वगारा background में running कर रही होती है तो उनके लिए जरूरत होती है अब देखिए मैं आपर whatsapp वगारा जो messenger facebook वगारा है उनकी तो मेरे पे app cache मेरे को जरूरत हो सकता लोड होता है temporary file वो होती है जो मतलब background में हलक किसी आपको temporary file की जरूरत होती है आप app cache को उड़ा भी दोगे तो आपका data नहीं उड़ेगा तो आप चाहे तो सारी files को select करके आपका app cache delete कर सकते हो जिससे आपका phone थोड़ा सा fast हो जाएगा तो app cache clear कर दिया हमने duplicate files हटा दी और स दो बार है चार बार है ऐसे करके कि कितने टाइम से आपके phone में पड़ी हुई है तो duplicate files हटना एक बहुत बड़ी बात होती है और यह आपको वैसे manually select करेंगे तो आपको वैसे duplicate files नहीं मिलती है और साथ-साथ app cache clear कर देना और साथ-साथ इसके और features है जो आपको easily आपके phone की storage क्लियर करने में असानी देंगे आप इसे थोड़ा बहुत देखेंगे तो आपको पता लग जागा कि आपके phone के अंदर कितनी सारी वेस्ट राइटनम पड़ी थी और कितना सारा data आपने इस एप से clear कर दिया तो दोस्तो आज एक छोटी सी वीडियो मैंने बताई जिसके अंदर आप अपने किसी भी phone के अंदर storage खाली कर सकते हो और storage खाली करने से थोड़ा बहुत phone के अंदर भी improvement आती है, phone के speed के अंदर भी improvement आती है तो मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो like, comment और share करें और हाँ, अगर आपने अब यही तक हमार चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्द कीजिए मैं मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day